अज़ मैं आपको बताऊंगी मैंगो सिवाया खीर की रेसिपी सो हम सबसे पहले शुर्य करते हैं इंग्रीडियंट से और ये हैं इसके इंग्रीडियंट्स सबसे पहले मैंने यहां पे लिए है शूगर, चीनी, टैने स्पून्स अज़र आपको कमी पेश्वी होता आप और ले सकते हैं फिर मैंने लिया है एक प्याली दूद, मिल्क, प्याली दूद के अंदर हम कस्टेट पाउडर मिक्स करेंगे फिर मैंने लिया है हैस्बे जरत बदाम पिष्टे, सिवाया, हाफ पैकेट मैंने यहां पे लिया है रफान का कस्टेट पाउडर मैंगो फ्लेवर रहे, पोर स्पून्स दूसरी तरफ मैंने दो किलो दूद अच्छे तरीके से उबाल लिया है दूद को मंदी आज़ पे अराम से पकने दीजिए ताके वो अच्छे से गाड़ा उज़ए देख सकते हैं मेरा दूद रट चुका है फिर मैंने इसके अंदर चीनी आड़ करिए सबसे पहले शूगर को इसमें और टेस्ट आड़ करना है तो इसमें आप खजूर एड़ कर दीजिए चौप होए वे इससे खीर में टेस्ट बहुत अच्छा आता है यह आपकी जरूरत के मताबिक अगर आपना करना चाहें तो रहने दें इस तरफ जो आपने एक प्याली दूद मिकाल कर रखा था उसके अंदर फोर स्पून कस्टर्ड और पाउडर एट कर दीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए जब यह अच्छे से मिक्स हो जाए तो आप इसको दूद के अंदर एट कर लीजिए और एट करते वे अच्छे से इसको हिलाते रहिएगा ताकि इसके अंदर किट्लिया ना बनें आप इसको थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करेंगा एक साथ सारा ना धालें कर दूद के अंदर करता देंदर कर लीजिए पार थोड़ा थे वे यार्म झाव जड़ा भार ना यक्शेर करते वे इसको दोड़ा थोड़ा थोड़ा है तो आप एक यार्म में मिक्स हो जाए तो आप इसके अंदर से वह यहां एड़ कर लें की बड़ क की ही जाए दूआ इसके तो आए अजम सा का ज़ती है कर दो कर दो कर दो इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसमें हजब जरूरत दाइके के लिए बदाम पिष्टे भी एड़ कर सकते हैं पिर आप इसको भी अच्छे से मिक्स कर लें जब भी अच्छे से मिक्स हो जाए तो आप इसको डिश में निकाल लें क्योंकि अब मेरी मज़ेदार मैंगो खीर रेडी हो चुकी है और हाँ एक और बात आप ये रेसिपी अपने घर में जरूर ट्राय कीजिए और अपने घरवालों के साथ इस रेसिपी का लुफ्ट उठाएए और हाँ मुझे कमेंट करके बताएए कि आप कोई वीडियो कैसी लगी अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगी और ये रेसिपी अच्छी लगी तो मुझे कमेंट ब्लो जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शियर कीजिए और बहुत सारे थम्स अब जरूर कीजिए और अगर कोई मेरे चैनल पे ने हैं तो वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक्स पर वाचिंग